Hello everyone, welcome to Vidya Shree Academy, I hope you are doing well, आज हम पढ़ने वाले हैं, Mount Everest से related important question, क्योंकि Mount Everest काफी important Everest है और जोगरफी में इस से related question आप से पूछा जाता है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले Mount Everest के बारे में हम थोड़ा पढ़ लेते हैं कि Mount Everest हमाले परवत परिस्तित विश्व की सबसे ल वो कितनी है, 8848.86 मीटर, याद रखिएगा, 8848.86 मीटर, याद रखिएगा, यह आप से हाइट पूछी जा सकती है, Mount Everest का नाम जो एक George Everest थे, Sir George Everest उनके नाम पर रखा गया था, नेपाल में लोग Mount Everest को किस नाम से जानते हैं, तो नेपाल में लोग Mount Everest को सागरमाथा के नाम से जानते हैं, और तिबबत में से चोमो लेंगमा अर्थात परवतों की रानी की रूप में भी जाना जाता है, वैज्ञानकों ने अपने सोध में पाया था कि Mount Everest की जो हाइट है वो प्रतिवर्स 2 cm बढ़ रही है आप कुछ important question है उसे पढ़ लेते हैं सबसे पहला question यही है कि हिमाले की सबसे उंची चोटी कौन सी है तो हिमाले की सबसे उंची चोटी है Mount Everest याद रखिएगा सबसे उंची चोटी Mount Everest है और जो इसकी height है वो कितनी है वो है 88848.86 meter इसको बिलकुल याद कर लिजेगा आप यह factual question है पूछ रा सकता है किस हिमाले की सबसे उंची चोटी को सागर माथा की नाम से भी जाना जाता है तो सागर माथा याद रखिएगा सागर माथा की नाम से किसे जाना जाता है तो माउंट एवरेस्ट को जाना जाता है और सागर माथा की नाम से कहाँ पर जाना जाता है तो नेपाल में जाना जाता है हिमाले की उत्पत्ती किस भू सन्नती से हुई है तो हिमाले की उत्पत्ती टैथिस सागर से हुई है इसको याद रखिएगा ये भी आपसे पूछ रहा सकता है भारत में हमाले की सर सबसे उंची चोटी कौन सी है तो देखे कभी भी ये question इस तरीके से दी भारत में आता है तो आप इसका गलती से भी answer Mount Everest मत लगाईएगा क्योंकि Mount Everest इसका answer नहीं है बात भारत की हो रही है तो इसका answer जो होगा वो कंचन जंगा होगा ये question बहुत मतेपूर है इसको बिलकुल याद रखिएगा कि जो भारत में पूछा जाएगा भारत की चोटी के बारे में तो वो सबसे उंची चोटी होगी कंचन जंगा Mount Everest का नाम किसके नाम पर रखा गया है तो जो George Everest है उनके नाम पर रखा गया है याद रखिएगा पर next question है कि Mount Everest पर चड़ने वाले व्यक्ति पहले व्यक्ति कौन थे तो Edmond Hillary on Tanjing याद रखिएगा Edmond Hillary on Tanjing प्रतम ऐसे व्यक्ति थे जो Mount Everest पर चड़े हो थे Mount Everest पर चड़ने वाली प्रतम महिला कौन थी प्रथा मैसी महिला हैं जो माउंट एवरिस्ट पर चड़ी थी लेकिन यदी कॉश्चन ऐसा पूछ राता है कि दो बार माउंट एवरिस्ट पर चड़ने वाली महिला कौन है तो वो है संतोष यादव माउंट एवरिस्ट पर चलने वाली महिला जो को तवाई किस देश से संबंदे थे तो इस तरीके से खेरन का नाम भी ऐसा लग रहा है कि यह जापान से रेलेटेड है और अगर नहीं भी लग रहा है आपको तो याद कर लिजेगा कि इनका संबंद कहां से है जापान से है कल पना माउंट एवरिस्ट पर चलने वाली प्रतम भारती महिला कोन थी तो माउंट एवरिस्ट पर चलने वाली अगर प्रतम भारती महिला की बात की जाए तो वो थी वचेंद्री पाल याद रखिएगा इनका नाम वचेंद्री पाल जो है माउंट एवरिस्ट पर चड़ने वाली प्रथम महिला बन गई थी माउंट एवरिस्ट पर चड़ने वाली प्रथम विकलांग महिला कौन थी तो अरुनमा सिनहा एक great motivation है अरुनमा सिना के वारे में अधियाद ने नहीं पढ़ा है तो आप इनकी स्टोरी जरूर पढ़िएगा बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी है और कहा जाता है न कि जिसके मन में एक सच्ची द्रणिक्षा सकती होती है तो वो फिर कुछ भी कर सकता है उसी का एक एक एक्जामपल है अरुनमा सिना अरुनमा सिना का नाम सुनके मुझे दुलाएन याद आ जाती है कि ना संखर्स ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में बड़े बड़े तूफान ठक जाते हैं जब आग लगी हो सीने में किस तरीके से इनका पैर तूट गया लेकिन फिर भी उस जजबे को इनोंने थमने नहीं दिया जो जजबा लेकर इनोंने माउंट एवरिस्ट पर चड़ने का लक्ष एक सपना देखा था लगातार दो बार माउंट एवरिस्ट पर चड़ने वाली महिला कौन है तो एक बार से तो इनको संतोष प्राप्त नहीं होगा तो यह नहीं का कि हम तो लगातार दो बार चड़ेंगे तो इनका नाम है संतोष यादव याद रखिएगा बहुत ही महते पूर्ण प्रश्ण है माउंट एवरिस्ट को तिबबत में किस नाम से जाना जाता है तो माउंट एवरिस्ट को तिबबत में चोमो लंगमा या इसी को कहा जाता है पहाडों की रानी याद रखिएगा पहाडों की रानी के नाम से जाना जाता है किसे माउंट एवरिस्ट को Mount Everest को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है तो यह हम पहले पढ़ चुके हैं कि सागरमाधा के नाम से जाना जाता है फिर next question है कि Mount Everest की उचाई पहले की दुल्ला में कितनी बड़ी है तो पहले की दुल्ला में 0.86 मीटर बड़ी है याद रखेगा यह question भी आपसे पूछाजा सकता है तो यह कुछ important questions थे Mount Everest related I hope आपको यह question अच्छे लगे होंगे और अगर आपको यह question अच्छे लग रहे है तो please like, share and subscribe Thank you so much, खुश रहिए, पढ़ते रहिए दोस्तों तक अधिक से अधिक share कीजिएगा वीडियो जै हिंद, जै भारत